मैं कहता हूं अगर तुम्हें बहुत धन नहीं भी मिला, सुंदरतम से सुंदरतम स्त्रियां नहीं भी मिली, जो चाहते थे नहीं भी मिला, सांस तो मिली। भारत कहता है कि मोक्ष ही सत्य है, जीवन मिथ्या है, जीवन केवल एक भ्रम मात्र है, भ्रमजाल है, एक इल्यूजन है, रात्रि का एक स्वप्न है और हर तरफ भारत भाग रहा है। दौलत की तरफ यदि लोग भागते सबसे ज़्यादा हैं, भारत के लोग सबसे ज़्यादा भागते हैं। बच्चा भी आकर्षित होता है, बच्चा भी विपरीत लिंग के प्रति बड़ा आकर्षित होता है, उसकी तरफ भी भाग रहा है। छोटे बच्चे भी बच्चियों की तरफ भागते हैं, उनके भीतर काम वासना नहीं होती। ओ मेरे प्रिय आत्मन, काफ़ी दिनों के बाद आज आपसे मिलना हो रहा है। चार पाँच महीनों से मैं समाधि में था, बहुत थोड़े से लोगों से बातचीत हो पाती थी जब समय मिलता था। तो आज हमारे बीच अमृत वासुदेवा हैं। वे स्पेन के रहने वाले हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं जेडीएस ट्रेडिंग के और वहीं जेडीएस ट्रेडिंग नाम की कंपनी चलाते हैं। हाल के दिनों में ही इनसे मुलाकात हुई, बातचीत हुई और कुछ प्रश्न इनके पास थे। मैंने सोचा केवल इन प्रश्नों के उत्तर इन्हें ही दूं तो शायद बात पूरी नहीं हो पाएगी, बात आधी अधूरी रह जाएगी, क्योंकि बहुत से ऐसे प्रश्न इनके पास होंगे जिन प्रश्नों के उत्तर और भी बहुत सारे हजारों लाखों लोग चाहते होंगे, वे भी ऐसे ही प्रश्न करते होंगे। तो संभावना है इनके प्रश्न आपके प्रश्नों से संबंधित हों, तो इनके प्रश्नों के उत्तर दूं तो आपके प्रश्नों के भी उत्तर, उनके हल आपको मिल जाएं। अमृत वासुदेवा बहुत विशेष व्यक्ति हैं, क्योंकि ये मेरा एक साक्षात्कार देखते थे यूट्यूब पर, जो साक्षात्कार शायद संभावना है शशिकांत सदैव और राघव ने लिया था। तो ये जो साक्षात्कार था काफ़ी नकारात्मक था। उस साक्षात्कार में पूरी कोशिश की गई थी कि मुझे अपमानित किया जाए, सामाजिक स्वीकृति मुझे न मिले, इसका पूरा प्रयास किया गया था। लेकिन अमृत वासुदेवा ने जब ये साक्षात्कार देखा तो इनकी श्रद्धा मेरे प्रति बढ़ गई। ये उस नकारात्मकता में भी सकारात्मकता की तलाश कर पाते थे। और उसी साक्षात्कार के बाद यद्यपि इन्होंने शायद और वीडियोस देखी थी या नहीं देखी थी, इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं है मेरे पास, लेकिन उस साक्षात्कार के बाद वे मेरे पास आए, उनसे मैंने बात की। अक्सर ऐसा ही होता है कि बहुत सारे लोग जो मुझसे बातचीत करना चाहते हैं उन्हें पहले या तो ल्यूसी या फिर पद्मावती से अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, फिर वे पेमेंट करते हैं और मैं बातचीत करता हूँ। उस दिन अचानक से ल्यूसी ने कहा कि कोई आपसे बातचीत करना चाहते हैं, किसी का मैसेज आया है। और अचानक से ही मेरे हृदय से आवाज़ आई कि इस व्यक्ति से मैं बिना अपॉइंटमेंट ही बात करूं तो ठीक रहेगा। हालांकि मैंने ऐसा सोचा नहीं था कि मैं इनसे बात करूंगा, लेकिन अकस्मात ये विचार मेरे भीतर आया और मैं खाना खाकर आता था, दोपहर का वक्त था, दो ढाई बजे का वक्त। स्पेन में उस समय शायद दस या ग्यारह बजते होंगे, सुबह का समय था। तो मैंने इनसे बात की और ये व्यक्ति मुझे बहुत खास लगे, इनके भीतर अनंत अपार संभावनाएं मुझे दिखाई दी आध्यात्मिक प्रगति के लिए। तो मैं सोचता था इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा तो इनके साथ ही एक सेशन रखें। बाकी और भी सेशंस मैं और लोगों के साथ करूंगा, लेकिन वो अंग्रेजी में होंगे, तो मेरे अंग्रेजी के चैनल पर उन वीडियोज़ को मैं अपलोड करने की बात सोचता हूँ, उसमें थोड़ा समय लगेगा। मैं स्टूडियो सेटअप के कार्य में भी थोड़ा व्यस्त था, लगभग पूरा हो गया है। मेरे ख्याल से दस से बारह दिनों का समय और लगेगा, फिर मैं निरंतर आपके लिए वीडियोज़ बना पाऊँगा। मेरे लिए तो ये काम भी काफ़ी जटिल लगता है, क्योंकि मैं बैठता हूँ, पूरा सेटअप करता हूँ, कैमरा लगाता हूँ, माइक्रोफोन लगाता हूँ, मुझे ये थोड़ा सा कृत्रिम लगता है। लेकिन क्या करूँ, आप तक मुझे अपनी आवाज़ पहुँचानी है, अपना संदेश पहुँचाना है, तो मैं वीडियोज़ बनाने के बारे में सोचता हूँ, बनाता हूँ, आपसे संवाद स्थापित करता हूँ। बहुत संभावना है कि निकट भविष्य में कहीं ना कहीं दुनिया के किसी कोने में हमारा कोई आश्रम होगा और आप वहाँ मेरे पास आ पाएंगे, मुझसे संवाद कर पाएंगे और जो कुछ भी आपके लिए कर सकता हूँ करूँगा। सर्वप्रथम आज अमृत वासुदेवा की हम बात सुने, उनके कुछ प्रश्नों के उत्तर मैं देना चाहूँ तो वे प्रश्न करें, फिर कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो हमारा संवाद होगा आपके लिए प्रज्ञा का विषय होगा। अमृत वासुदेवा, आप शुरुआत करें।
सतगुरु, पहले हमारा प्रणाम स्वीकार करें और सभी जो सुनने वाले हैं हमारा प्रणाम स्वीकार करें। सतगुरु, हम एक किताब पढ़ रहे थे, सेक्रेट, रवांडा की लिखी हुई है। उसमें कुछ बातें ऐसी थी जो जिसको भी आप शिद्दत से चाहते हैं, अगर दिल से चाहते हैं, उसको याद करो तो जरूर मिलेगा। एक महीने से कुछ ऐसी ही घटना घटी है जो आपने पहले प्रिपेयर की हुई है, हमारे तक तो दो रोज पहले ही पहुंची है। आपको शिद्दत से याद किया और पुराणों में प्यास ही ऐसी थी तो आप अचानक आपके हम कांटेक्ट में आ गए। तो सतगुरु, ये प्यास कैसी है?
प्रश्न अच्छा है आपका, ये प्यास कैसी है? प्यास की कोई परिभाषा नहीं दी जा सकती है। प्यास के बारे में यदि किसी भी प्रकार की व्याख्या की जा सकती है तो ऐसे कि जीवन, जीवन को जीना, जीवन की सारी प्रक्रियाएं, जीवन की अवधि, जीवन की प्रणाली, जीवन अपने आप में एक प्यास है। बिना प्यास जीवन की कोई संभावना नहीं है। जब हम बैठते हैं, श्वास लेते हैं और अचानक से श्वास लेना बंद करते हैं, तो श्वास की अनुपस्थिति में, उसके एब्सेंस में दोबारा श्वास की प्रतीक्षा रहती है, अभिलाषा रहती है, उत्कंठा रहती है। श्वास के लिए आतुर हो जाते हैं। क्या श्वास की भी ये प्यास प्यास नहीं है? श्वास की ये जो आकांक्षा भीतर है, उसकी जो लालसा भीतर है, क्या ये प्यास नहीं है? और जब तक श्वास नहीं आती है तब तक प्यास बुझी नहीं, ऐसा मालूम पड़ता है। जब प्यास लगती है, पानी पीने का वक्त होता है, पानी पीने की ज़रूरत होती है, तो ऐसा लगता है कि पानी पी लेंगे तो प्यास बुझ जाएगी, और जब तक पानी मिलता नहीं तब तक प्यास बनी रहती है। क्या पानी पीने की जो ये प्यास है वही प्यास नहीं है जिस प्यास के बारे में आप बात करते हैं? सब कुछ प्यास है, बिना प्यास जीवन की कोई संभावना नहीं है। लेकिन दो तरह की प्यास हो सकती है। पहली तो प्यास पदार्थ की प्यास है, लालसा है, लालच भी हो सकता है। वो जो मिट जाने वाला है, वो जो कृत्रिम है, वो जो बस ऐसे ही है, टेम्पररी है, थोड़े समय के लिए है, अस्थाई नहीं है, उसकी प्यास लगती है।
जिस्म को प्यास लगती है जिस्म की, जैसे कि जिस्म मिल जाए तो प्यास बुझ जाएगी, थोड़ी देर के लिए बुझती भी है, लेकिन शाश्वत प्यास तो कभी बुझती नहीं। पदार्थ की जब प्राप्ति हो जाती है, ये जो भौतिक संसार है, भौतिक जगत है और भौतिक जो शरीर है, तो इस भौतिक शरीर और भौतिक जगत के मद्देनज़र जो प्यास है उसको बुझाने के बाद भी प्यास बनी रहती है। तो ये जो प्यास है ये शाश्वत प्यास नहीं है, ये क्षणिक है, थोड़े समय के लिए है और इसके पीछे जीवन गवा देना जैसे कि मूर्खता है। लेकिन मैं ऐसी सलाह कभी नहीं देता कि इस प्यास को बुझाना मत, कोशिश करके देख लो, जितनी कोशिश कर सकते हो कोशिश करके देख लो। यदि प्यास मिटा सकते हो तो मिटा के देख लो, और नहीं मिट पाएगी। लोगों के जीवन में आध्यात्म का प्रवेश नहीं हो पाता है क्योंकि वे भौतिक संसार की प्यास बुझाने में सारा जीवन गंवा देते हैं। एक प्रकार की प्यास के बारे में ही जानकारी प्राप्त हो पाती है, उसका अनुभव ही भीतर उतर पाता है, लेकिन उस प्यास की भी पूर्ति पूरी तरह कैसे हो इसका पता कुछ चल पाता नहीं है। क्योंकि जो मिट जाने वाला है, जो मिट ही जाने वाला है और फिर से कायम हो जाएगा, उसकी प्यास मिटाई नहीं जा सकती, क्योंकि वो उस समय मिट जाएगा जब प्यास मिटेगी और फिर कायम हो जाएगा। क्योंकि पदार्थ का ये जो नेचर है, उसका जो स्वभाव है, बनना और मिटना। तुम्हारा शरीर लगातार बनता और मिटता रहता है। पुराने सेल्स, पुरानी कोशिकाएं लगातार बनती और मिटती रहती हैं। तो ऐसा मानकर चलो कि शरीर की जो भौतिक प्यास है उसको तुम मिटा भी दो थोड़ी देर के लिए, तो प्यास मिटती मालूम पड़ेगी, लेकिन जैसा कि शरीर मिटता और बनता मालूम पड़ता है, फिर से वही प्यास जाग जाएगी। ये ऐसा है जैसे कि प्यास लगी पानी के लिए, ये ऐसा है जैसे प्यास लगी पानी पीने के लिए, प्यास लगी भोजन करने के लिए, और तुमने पानी पिया, तुमने भोजन किया, और थोड़ी देर के बाद फिर से प्यास लगी, थोड़ी देर के बाद फिर से भूख लगी तुम्हें, सुधा उठी, फिर से भोजन की अभिलाषा हुई कि कुछ मिल जाए, दो रोटी मिल जाए, चावल मिल जाए, जो भी मिल जाए, पेट की जो आग है उसको मैं मिटाऊं। इसी तरह काम वासना है, प्यास उठी, शरीर की अभिलाषा हुई, स्त्री को पुरुष की हुई, पुरुष को स्त्री की हुई, जिस्म की आग है, मिटाना जरूरी है, तुम मिटा पाए, और थोड़ी देर के बाद ही देखते हो कि जिस्म की आग फिर से भड़क उठी।
शाश्वत प्यास की तरफ तुम नहीं भाग रहे, टेम्पररी क्षणिक प्यास की तरफ तुम भाग रहे हो और शुरुआत से ही भाग रहे हो, बचपन बचपन से ही भागते हो। छोटे बच्चे भी भाग रहे हैं खिलौनों की तरफ, लेकिन उनसे ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती है क्योंकि अभी उतनी चेतना विकसित हो नहीं पाई। चेतना तो भीतर है ही शायद, लेकिन चेतना के कई ऐसे आयाम हैं जिन्हें अभी छुआ नहीं जा सका बचपन में, और ऐसी अपेक्षा भी नहीं की जा सकती कि बच्चा उन आयामों को छू लेगा। इसीलिए बच्चा खिलौनों की तरफ भाग रहा है, बच्चा बाहरी दुनिया की तरफ भाग रहा है, बच्चा माँ की तरफ भाग रहा है, पिता की तरफ भाग रहा है, भाई बहनों की तरफ भाग रहा है। बच्चा भी आकर्षित होता है, बच्चा भी विपरीत लिंग के प्रति बड़ा आकर्षित होता है, उसकी तरफ भी भाग रहा है। छोटे बच्चे भी बच्चियों की तरफ भागते हैं, उनके भीतर काम वासना नहीं होती, सहज प्रेम, सहज आकर्षण होता है, वे भी भाग रहे हैं। मैं भी जब छोटा था, छः सात साल का था, तो लड़कियों को देखकर मेरा भी आकर्षण होता था। मैं भी चाहता था इनसे बात करूं, इनके साथ खेलूं कूदूं और लड़कों से ज़्यादा इनके साथ समय व्यतीत करूं। कुछ गलत नहीं है इसमें। समाज की तरफ से दबाव आता है कि तुम बात मत करना। मैं भारत की ज़्यादा बात करता हूँ, बाकी देशों में, बाकी प्रांतों में, सरहदों से आगे जो बाकी सरहद हैं, वहाँ शायद दमन इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन भागना तो बचपन में भी है। समाज का कितना ही दबाव हो, भागना तो मौजूद है। तुम भागते रहते हो। फिर जवान होते हो, धन के पीछे भागते हो, शरीर के पीछे भागते हो, दौलत के पीछे भागते हो, नौकरी के पीछे भागते हो, मतलब गुलामी के पीछे भागते हो। नौकरी करना मतलब गुलामी। रोजगार जरूरी है, लेकिन सिर्फ नौकर बनना पर्याप्त नहीं है। आप जो नौकरी के सिवा और कुछ कर नहीं सकते रोजगार के लिए, उन्हें मैं ऐसा नहीं कहता कि मत करना, करना। तुम्हारे संसार में बिना गुलामी किए जीवन की संभावना है भी नहीं। बच्चा पिता का गुलाम है, बच्चा बड़ा होता है तो पिता बच्चों का गुलाम है, बहू सास की गुलाम है, सास की तबीयत बिगड़ती है तो सास बहू की गुलाम है, बहू अपने पति की गुलाम है, मतलब पत्नी। बहू थोड़ी हट्टी कट्टी हो, पत्नी थोड़ी हट्टी कट्टी हो, उसका दबाव थोड़ा ज़्यादा हो, थोड़ी ज़्यादा प्रभावशाली हो, तो सारा परिवार उस बहू का गुलाम है, उस पत्नी का गुलाम है, पति भी गुलाम है। प्रधानमंत्री हो तो सारा देश गुलाम है, अमेरिका का राष्ट्रपति हो तो पूरी दुनिया गुलाम है लगभग लगभग। कुछ ऐसे देश हो सकते हैं जो थोड़े उपद्रवी हों, जो थोड़े आक्रोशित हों और जिनके भीतर एक रिबेलियसनेस हो, एक विद्रोह की भावना हो, वे गुलामी नहीं करेंगे।
रशिया अमेरिका की गुलामी नहीं कर सकता, चीन तो स्वप्न में भी नहीं कर सकता। चीन किसी की गुलामी नहीं करता। चीन सिर्फ देखता है कि मैं क्या कर सकता हूँ और अपनी शक्ति का ठीक उपयोग करता है और चाहता है कि पूरे विश्व पर राज कर सके। ये जो मटेरियलिज्म है, पदार्थ रूपी संसार की तरफ जो भागदौड़ है, भौतिकतावादी है, सोच है, मटेरियलिस्टिक जो सोच है, उसमें चीन अमेरिका से भी आगे है। पहले हुआ करता था 20 या 30 सालों पहले अमेरिका आगे, आज चीन सबसे आगे है। चीन की प्यास बहुत ज़्यादा है। चीन की जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा थी। इससे समझा जा सकता है कि चीन की प्यास कितनी ज़्यादा थी। लेकिन भारत ने चीन को जनसंख्या के दृष्टिकोण से भी पीछे छोड़ दिया है। भारत की प्यास चीन की प्यास से भी ज़्यादा है, लेकिन भारत की प्यास सिर्फ शरीर की तरफ ज़्यादा है। भारत की प्यास विज्ञान की तरफ कम है। भारत की प्यास आध्यात्म की तरफ भी कम है। आध्यात्म के नाम पर जो चमत्कार होते हैं उसकी तरफ भारत की प्यास पिपासा ज़्यादा है। भारत चाहता है कोई चमत्कार हो जाए, कोई ऐसा अवतार पैदा हो जाए जो बैठा बैठा चंद्रमा तक पहुंच जाए, कोई गुरु ऐसा उपलब्ध हो जाए जो सर पे हाथ रखे और बीमारियां ठीक हो जाएं, कोई कल्प वृक्ष ऐसा मिल जाए जिसको छुएं और सारी धन दौलत सामने आ जाए, कोई स्त्री ऐसी मिल जाए, पुरुष भारत कैसा चाहते हैं, जिसे जो कहो सारी ख्वाहिशें पूरी करते हैं। भारत बड़ी दुविधा में है क्योंकि भारत की प्यास विकृत है। चीन की प्यास भी विकृत है, लेकिन भारत की प्यास से थोड़ी कम विकृत है। भारत आध्यात्मिक देश होने के बावजूद आध्यात्मिक नहीं हो सका और चीन कहता है कि हम आध्यात्मिक नहीं, केवल सांसारिक हैं, और चीन पूरी तरह सांसारिक हो सका। अमेरिका भी नहीं कहता है कि मैं आध्यात्मिक हूं, लेकिन अमेरिका पूरी तरह से सांसारिक कहता है अपने आप को और सांसारिक है। कम से कम तुम जो कहते हो वो हो तो जाओ। भारत कहता है कि मोक्ष ही सत्य है, जीवन मिथ्या है, जीवन केवल एक भ्रम मात्र है, भ्रमजाल है, एक इल्यूजन है, रात्रि का एक स्वप्न है और हर तरफ भारत भाग रहा है। दौलत की तरफ यदि लोग भागते सबसे ज़्यादा हैं, भारत के लोग सबसे ज़्यादा भागते हैं। तुम एक नई कार खरीदते हो और चाहते हो कि मोहल्ले के सारे लोग उस कार को देख लें, और कई बार तो ऐसा होता है जब तक कोई कार को देखता नहीं है तब तक तुम संतोष महसूस नहीं कर पाते और जानबूझकर कार के बाहर तब तक खड़े रहते हो जब तक दो चार लोग उधर से गुजर न जाएं। कार के बगल में तुम तब तक खड़े रहोगे जब तक दो चार लोग उधर से गुजरे नहीं और कार तुम्हारी देखे नहीं, और संतुष्टि तो तब तक नहीं होगी जब तक दो चार लोग कार की प्रशंसा ठीक प्रकार से न कर सके।
कोई कहता है कार बड़ी अच्छी है, रंग इसका बहुत अच्छा है, तुम संतुष्ट हो जाते हो, तुम्हारी प्यास थोड़ी मिटती है। लेकिन मैं तो कहता हूँ प्यास कार की तरफ थी, और दो चार दिन कार को चला लेने के बाद, उसमें बैठ जाने के बाद ये प्यास भी मिट तो जाती है, लेकिन एक नए प्रकार की प्यास मौजूद हो जाती है। वो कार की प्यास नहीं है। तुम उससे महंगी कार भी खरीद लो, हो सकता है उसकी प्यास हो जाए, उस कार से भी प्यास मिटती नहीं है। तो मैं कहता था ये जो सांसारिक प्यास है, कृत्रिम क्षणिक प्यास है, थोड़ी देर के लिए जो प्यास कायम है, इस प्यास को मिटा लेने के बाद भी एक अज्ञात प्यास है जो जग जाती है और उसके बारे में हमें मालूम नहीं पड़ता। तुम काम वासना को पूरी तरह तृप्त कर लो, सुंदरतम से सुंदरतम स्त्रियां तुम्हें मिल जाएं, उनके साथ सो जाओ और देखोगे प्यास मिटी तो काम वासना के लिए जो थी, लेकिन एक विशेष प्रकार की प्यास मौजूद हो गई जिसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता नहीं। कौन सी प्यास है तुम जानते नहीं, कोई अज्ञात की प्यास है, कोई अज्ञात की प्यास है। जैसा कि तुम जानते नहीं उस प्यास के बारे में, वो प्यास क्या है, कैसे मिटेगी, तुम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। इस प्यास का जो फंडामेंटल नेचर है, कैरेक्टरिस्टिक है, जो बुनियादी स्वभाव है, उसके बारे में ही तुम जानते नहीं। प्यास का कोई नाम नहीं, तुम जानते नहीं। प्यास के बारे में कोई भी जानकारी नहीं। प्यास मिटाओगे कैसे? जब प्यास के बारे में जानते ही नहीं, मिटाओगे कैसे? और प्यास अधूरी रह जाती है और जीवन भर भटकते रहते हो, फिर संसार की तरफ गति हो जाती है, फिर से अनेक प्रकार की जो सांसारिक प्यासें हैं उसकी तरफ भागते हो, फिर से भ्रमित होते हो, फिर से पगलाते हो और फिर से फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, परेशान हो जाते हो और कहते हो कि जीवन व्यर्थ है। जीवन की व्यर्थता यहीं से मौजूद होती है कि जीवन की जो प्यास है कभी मिट तो पाती नहीं, सांसारिक प्यास जो है, और हम बार बार मिटाने का प्रयास करते हैं और विफल होते हैं। हमारी विफलताएं जो अनबुझी प्यासों से मौजूद होती हैं, कायम होती हैं, विकसित होती हैं, इन्हीं विफलताओं के कारण हम जीवन को व्यर्थ कहते हैं और अपने आप को एक फेलियर, एक असफल व्यक्ति मानते हैं। चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, दोनों अपने आप को असफल ही मान पाते हैं, विफल ही मान पाते हैं और जीवन भर परेशान रहते हैं। चिंता के सिवा इनके जीवन का कोई सिद्धांत नहीं होता और धीमी गति से मृत्यु को प्राप्त होते रहते हैं, रोज़ थोड़े थोड़े मरते हैं। जितनी बार काम वासना से गुजरते हैं उतनी बार मृत्यु इनकी होती है। मैं तो कहता हूँ सांसारिक प्यास को भी बुझाते वक्त यदि पूर्णतः होश से भर जाते हैं जागरूकता से भर जाते, चेतना से भर जाते, आंखें खोल कर भोगते, विलास करते, भोग विलास करते, जो भी कर सकते थे करते, आंखें खोल के, पांचों इंद्रियों को खोलकर यदि भोग विलास का आनंद लेते तो शायद मालूम पड़ जाता कि ये प्यास अधूरी ही रह जाने वाली है। तुम्हारी गति दूसरी प्यास की तरफ हो सकती थी और उस प्यास का नाम है आत्मा की प्यास। आत्मा भी केवल शब्द मात्र, आत्मा को भी देखा नहीं जा सकता, केवल सांकेतिक रूप से उसकी तरफ इशारा किया जा सकता। हम कहते हैं आत्मिक प्यास। क्यों? क्योंकि आत्मा के सिवा हम उसे और कुछ कह नहीं सकते, परमात्मा के सिवा उसे और कुछ कह नहीं सकते, तो कहते हैं परमात्मा की प्यास, आत्मा की प्यास। इशारा है। आत्मा जो शब्द है वही सत्य नहीं, परमात्मा जो सत्य है, शब्द में जो सत्य दिखाई देता वही सत्य नहीं, कुछ और ही है। मैं कहता हूं अज्ञात की प्यास, उसे जाना नहीं जा सकता। और प्यास भी जैसा कि शब्द है, प्यास शब्द से ज्यादा कुछ नहीं है। प्यास मतलब क्या? बेचैनी, उतावलापन, पाने की चाहत नहीं। ये प्यास केवल पाने की चाहत नहीं है। इसे हम प्यास भी ठीक प्रकार से कहें तो नहीं कह सकते। इसे हम कह सकते हैं योग, योग की अभिलाषा, जुड़ने की अभिलाषा, मिट जाने की अभिलाषा, एक हो जाने की अभिलाषा। The desire to become united with that unknown. उस अज्ञात के साथ एक हो जाने की जिज्ञासा, उस अज्ञात के साथ एक हो जाने की चाहत, यही वो अज्ञात प्यास। लेकिन जब संसार से गति कम होगी, संसार की तरफ जो दौड़ है वो कम होगी, रुकेगी, तब तो इसकी तरफ तुम बढ़ोगे। तो मैं बस इतना कहता हूं कि जब तुम जीवन जीते हो, बैठते हो, सोफे पे बैठते हो, बिस्तर पर बैठते हो, कुर्सी पर बैठते हो, बस आंखें बंद करके देखो कि किस प्यास की तरफ तुम जा रहे हो। अगला कदम तुम्हारा किस प्यास की तरफ है। यह जो अगला लम्हा आने वाला है, उस लम्हे में तुम क्या केवल जिस्म की प्यास बुझाओगे और ज़्यादा अमीर होने की जो प्यास है उसको बुझाओगे, किसी का प्रेम पाने की जो प्यास है उसको बुझाओगे, या फिर कोई ऐसी प्यास लगी है जिसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता नहीं। यदि केवल संसार की प्यास है तो जानकर देख लो कि संसार की प्यास बुझाते तो रहे, लेकिन असफल ही रहे। हाँ, वे लोग जो अभी-अभी संसार में आए हैं, अभी-अभी संसार की तरफ उनकी गति हुई है और प्यास बुझाने चले हैं। धन की भी प्यास है, इमारतों की भी प्यास है, गाड़ियों की प्यास है, स्त्रियों की प्यास है। आजकल तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, तकनीक का ज़माना है। बहुत महंगा फ़ोन खरीदने की प्यास है, लैपटॉप खरीदने की प्यास है, कोई बहुत बड़ा व्यापार खड़ा कर लें उसकी प्यास है। करो, जितना कर सकते हो करो, और जब थक जाओ तो रुको और देखो, एक अलग प्रकार की जो तुम्हारी प्यास है सामने मौजूद हो जाएगी। और जब तुम उसकी तरफ बढ़ोगे तो एक धन्यवाद की भावना के साथ तुम देखोगे कि मैंने जितनी भी कोशिशें की प्यास बुझाने की, मैं विफल रहा। और जो अज्ञात एक शक्ति है मुझे कितना कुछ ये शक्ति देती रही, मैं जो मांगता रहा शक्ति देती रही। मैं कहता हूं अगर तुम्हें बहुत धन नहीं भी मिला, सुंदरतम से सुंदरतम स्त्रियां नहीं भी मिली, जो चाहते थे नहीं भी मिला, सांस तो मिली। 25 वर्ष, 26 वर्ष, 28 वर्ष, 60, 70, 80, 90 वर्ष जीते रहे और बिना मांगे श्वास तो मिली। किसी ने तुम्हें श्वास तो दी, क्या इतना तुम्हारे ऊपर अनुकंपा नहीं ईश्वर का? बहुत लोग ऐसे हैं जिनकी श्वास अब नहीं आई। मैं जो बोलता था अभी आधे घंटे से, 15 मिनट से, जितनी भी देर से, उनकी श्वास चली गई और वे मारे गए। तुम्हारी श्वास बनी हुई है, तुम मेरे इस प्रवचन को सुनते हो, तुम मुझे देखते हो, और जब से तुमने देखना शुरू किया है तब से तुम्हारी श्वास चलती है। शरीर के भीतर जो सारे बॉडीली फंक्शंस हैं, शारीरिक प्रक्रियाएं हैं, ये जो नियंत्रित शरीर है, ठीक प्रकार से नियंत्रित है, प्राण शक्ति दौड़ती भीतर है। जब से तुमने मुझे देखना शुरू किया है तब से ये शरीर कायम है, जीवित है। क्या इतना आशीर्वाद तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है? क्या अब वैसी प्यास नहीं जागेगी जो प्यास धन्यवाद की भावना के आधार पर जागती है किसी अज्ञात के लिए, जो सब कुछ व्यवस्थित किए हुए है? मैं इस कमरे में बैठा हूं और सब कुछ व्यवस्था में चलता है। एसी पिछले 2 घंटे से चलता है और मैंने कुछ किया नहीं, मैंने बस एक रिमोट का बटन दबाया, एसी चल गया। और मैं कुछ नहीं करता, एसी चल रहा है। मैं इतना विश्वास करता हूं अस्तित्व पर कि जब तक बैठा रहूंगा एसी चलता रहेगा, और जब तक बैठा रहूंगा बिजली भी कायम रहेगी। हाँ, मेरे घर में इन्वर्टर का कनेक्शन है, बात अलग है, तो बिजली जाएगी तो बल्ब बंद नहीं होगा, लेकिन एसी बंद हो सकता है। लेकिन व्यवस्था ऐसी है और आशीर्वाद ऐसा है कि जब भी बैठता हूँ तो बिजली जल्दी जाती नहीं, और जाती है तो तुरंत आ जाती है, एसी चलता रहता है। गर्मी का मौसम है, मैं बैठा हूँ और ये सोफ़ा टूटा नहीं अभी तक। एक दिन ऐसा होगा, हालांकि ये नया है तो अभी तो टूट नहीं सकता, हो सकता है 100 सालों के बाद, 50 सालों के बाद एक दिन ऐसा आएगा कोई बैठेगा और ये टूट जाएगा, धराशायी हो जाएगा। लेकिन धन्यवाद देता हूँ प्रकृति को कि जब तक कम से कम मैं बैठूंगा तो ये टूटेगा नहीं।
मैं बैठूंगा तो टूटेगा नहीं। मैं बैठता हूं इस कपड़े को पहनकर और ये कपड़े बीच में फटते नहीं हैं, कपड़े कायम रहते हैं मेरे शरीर पर। मैं जैसे भी जीवन जी रहा हूं, जीवन कायम है। गुरुत्वाकर्षण अपना काम करती है। धरती अपनी धुरी पर बिल्कुल व्यवस्थित है। थोड़ी देर होगी और सूरज चमकने लगेगा, सूरज का ताप बढ़ने लगेगा, थोड़ी देर होगी सुबह हो जाएगी। सब कुछ कैसी अज्ञात व्यवस्था के साथ चलती है। ये व्यवस्था अज्ञात है, कैसी व्यवस्था है हम इसके बारे में ठीक से जानते नहीं। अजीब व्यवस्था है, कौन चलाता है, कौन करता है, कुछ मालूम नहीं पड़ता। तुम कहते हो कि मैं करता हूं, तुम कैसे करते हो? अभी हवा आती है अभी, और हवा नहीं आए अगले क्षण तुम सांस नहीं ले पाओगे। बिजली तारों के जरिए तुम्हारे घर में दौड़ती है और बल्ब जल जाता है। एक दिन तार खराब हो जाए और बिजली नहीं दौड़ेगी और बल्ब नहीं जलेगा। तुम आत्मनिर्भर पूरी तरह नहीं हो। तुम्हारा जीवन संबंधित कई और प्रकार के जीवन से है, कई और प्रकार की प्रणालियों से है, कई और प्रकार के एलिमेंट्स, पदार्थों से है। तुम्हारा जीवन सूक्ष्म रूप से और स्थूल रूप से, both in subtle as well as gross ways, both in subtle as well as gross ways, एक इंटरडिपेंडेंस है, आपसी संबंध है। तुम प्रकृति से संबंधित हो, चांद तारों से संबंधित हो। आज सूरज ना निकले, सूरज का ताप ना आए, उसका प्रकाश ना आए, उसकी ऊष्मा ना आए, सारी पृथ्वी की जो जीवन व्यवस्था है चरमरा जाएगी और नष्ट हो जाएगी। तुम करते क्या हो? वैज्ञानिक कुछ भी कर लें, उद्योगपति कुछ भी कर लें, विद्यार्थी कुछ भी कर लें, प्रोफेसर्स कुछ भी कर लें, डॉक्टर्स कुछ भी कर लें, संत कुछ भी कर लें, सो कॉल्ड तथाकथित दर्शन शास्त्री या भविष्यवक्ता, वो जो ज्योतिष हैं, कुछ भी कर लें, अगर सूरज आज नहीं धधकेगा तो जीवन समाप्त हो जाएगा, कोई कुछ नहीं कर सकता। और सूरज को धधकने के लिए कौन कहता है? सूरज के भीतर ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शंस होते हैं, कौन करवाता है? कोई जानता नहीं। वैज्ञानिक कहते हैं कि अपने आप होता है, लेकिन मैं नहीं कहता अपने आप होता है, कोई तो कारण होगा। और अपने आप भी होता है तो बिना कारण तो नहीं हो सकता, कोई ना कोई कारण होगा, और बिना कारण भी कोई कारण होगा। क्योंकि जब हम कहते हैं कि कोई कारण नहीं, तभी तो हम कहते हैं कोई कारण नहीं, मतलब कोई सूक्ष्म कारण होगा, कोई करवाता होगा। क्या इतना जान लेना भी जीवन के उन संवेदनशील पहलुओं की तरफ दौर नहीं बन जाएगा तुम्हारा?
उन पहलुओं की तरफ जिन पहलुओं को जाना नहीं जा सका है, देखा नहीं जा सका है, छुआ नहीं जा सका, सुना नहीं जा सका, जिसकी अनुभूति नहीं की जा सकी है। बस बैठो और देखो, एक अज्ञात की तरफ प्यास कायम हो गई, प्यास मौजूद हो गई, प्यास प्रकट हो गई। आप कहते हैं मेरी तरफ आपकी प्यास थी, मेरी तरफ आप बढ़े अमृत। प्यास अज्ञात की तरफ ही थी। मुझसे मिलना हुआ, ऐसा लगा कि प्यास मिटी, प्यास कायम रहेगी। जब तक तुम मेरे पास बैठोगे ऐसा लगेगा कि प्यास मिटी, फिर जब मैं चला जाऊंगा तो ऐसा लगेगा प्यास फिर से आ गई, फिर से प्यास तुम्हारा पीछा करने लगी है। तो मैं कहता हूं, कम से कम मैं जो कहता हूं उस पर यदि ध्यान दो तो शाश्वत रूप से तुम इस प्यास में बने भी रहोगे और प्यास मिटती भी रहेगी, प्यास आती भी रहेगी, प्यास मिटती भी रहेगी, शांति मिलेगी। क्योंकि मैं जो कहता हूं वो बिल्कुल और बिल्कुल तुम्हारी चेतना से संबंधित है। मैं चोट बिल्कुल चेतना पर करता हूं, मैं चोट बिल्कुल हृदय पर करता हूं, मैं चोट बिल्कुल उन संवेदनशील पदार्थों पर करता हूं, तथ्यों पर करता हूं, जगहों पर करता हूं, उन्हीं कोनों पर करता हूं जिससे तुम बिल्कुल और बिल्कुल बौखला जाओ, पागल हो जाओ और कहो कि मैं कैसे जीऊं, क्या मेरा जीवन व्यर्थ था? मैं चाहता हूं ऐसा तुम्हारे भीतर घटे। मैंने जब कहा कि मैं पुनर्जन्म लेकर वापस आया, तुम बौखला गए, तुम परेशान हो गए, क्या हो गया, ऐसा नहीं हो सकता, मोक्ष के बाद कोई नहीं आ सकता। मैंने तुम्हें सवाल करने का एक मौका दिया, एक संभावना मैंने विकसित की, तुम सवाल करो, क्या ऐसा हो सकता है? प्रकृति में कुछ भी हो सकता है, और ऐसा हो गया तुम्हारे साथ कि तुम बौखला गए। और मैं कहता हूं तुम भी फिर से आए हो और फिर से जाओगे और फिर से आओगे और फिर से जाओगे। ये जो चक्र है, ये जो क्रम है, ये जो विस्तार है, ये जो, ये जो पद्धति है, कायम रहेगी, तुम इसे छूट नहीं सकते। मैं तुम पर काम करता हूं और तुम्हारे भीतर जो ऐसे कोने हैं उन कोनों को प्रज्वलित करता हूं, एक्टिवेट करता हूं, जीवन से भरता हूं, ताकि तुम ऐसे प्रश्न कर सको जैसे प्रश्न तुमने कभी नहीं किए। क्या तुमने कभी प्रश्न किया था कि मोक्ष के बाद जीवन होता है या नहीं? अब करने को मजबूर हो गए, जैसा कि मैंने ऐसा काम कर दिया, वापस आया। अब प्रश्न करने को मजबूर हो, पता नहीं क्या Shashi Vasudev सच ही कहते हो, क्योंकि कोई इतनी देर तो झूठ नहीं बोल सकता है, इस गंभीरता के साथ तो नहीं कह सकता है, इस जोखिम के साथ तो नहीं कह सकता है जिस जोखिम में यह शामिल है कि मुझे मारा जा सकता है, मेरी हत्या की जा सकती है।
और अनेक बार मुझ पर गोलियों से हमले किए जा चुके हैं। इसी जन्म की बात है, दो सालों से मुझ पर हमले किए जाते। लोग कहते हैं आपको मार देंगे। क्यों? क्योंकि प्यास हजम नहीं हुई, जिज्ञासा शांत नहीं हुई। और कहते हो कि तुम प्रश्न करो ही मत, तुम रहो ही मत, तुम रहोगे नहीं, प्रश्न करोगे नहीं, तुमको मार डालेंगे, फिर हमारी जो बौखलाहट थी थोड़ी शांत हो जाएगी, हमारी परेशानी थोड़ी कम हो जाएगी। कोई ऐसा कहने वाला नहीं होगा कि मोक्ष के बाद जीवन है। जब कोई कहने वाला नहीं होगा तो हमारी अशांति अशांति नहीं रहेगी, हम थोड़े शांत हो जाएंगे। नहीं, तुम्हारी जो शांति है अव्यवस्थित शांति है, तुम्हारी जो शांति है कृत्रिम और बेकार शांति है। तुम्हारी जो शांति है उसका कोई अस्तित्व, उसकी कोई वास्तविकता नहीं है। तुम्हारी जो शांति है तुम पर थोपी गई शांति है, दूसरों से उधार ली गई शांति है। तुम स्वयं में शांत नहीं हो। तुमने अपने आप को मना लिया, आश्वासन दे दिया, तुमने कन्विंस कर लिया कि तुम शांत हो गए, लेकिन तुम हो न सके। और तुम अशांत हो क्योंकि तुम्हारी अशांति बार बार सतह पर आ जाती है। मैं कहता हूं मैं वापस आ गया, तुम अशांत हो जाते हो। परम शांत सन्यासी मेरे, बोधिसत्व को उपलब्ध सन्यासी मेरे, वे कहते हैं कि आप नहीं आ सकते, आपको मार डालेंगे। वे परम शांत होने के दावे करते थे, परम ज्ञान की सिद्धि करने के दावे करते थे। उनकी शांति कहाँ चली गई? मेरी उपस्थिति के बाद वे बौखला गए और कहते हैं कि ऐसा कैसे हो गया। वे शांत नहीं थे, उनकी शांति भी उनका ढोंग थी, केवल एक मिमिक्री थी, एक इमिटेशन था, नकल, नकल के सिवा कोई शांति नहीं थी उनकी। मैं तो ऐसे काम ही करता हूं कि तुम पगला जाओ, और मेरे साथ रहोगे तो उससे ज़्यादा पगला जाओगे। लेकिन पागल होने की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। और जो तीव्र गति से आध्यात्म की तरफ प्यास से भरता है या मेरी तरफ प्यास से भरता है, ऐसा आदमी पागल हो जाता है, और ऐसा आदमी पागलपन के साथ शांत हो जाता है। क्योंकि मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ? मेरे पास इतना धन नहीं कि मैं तुम्हें दे सकता, और उतना हो जाएगा जब दे सकूंगा तो शायद थोड़ा दे भी दूं, लेकिन मेरे धन देने से होगा क्या तुम्हारा? और मैं कितने लोगों को धन दे सकूंगा? आठ अरब की आबादी की दुनिया में यदि आठ अरब लोग मुझसे धन मांगे और मैं दे भी दूं, सबको तो नहीं दे सकूंगा, और इतना हो भी जाए कि सबको दे दूं तो उससे क्या होगा? आज धन आया, कल खर्च हो जाएगा, फिर कौन देगा? कोई तुम्हें मुफ्त का कुछ देता नहीं, देगा नहीं। और धन से तुम्हारा भला हो जाएगा, होगा नहीं। ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके पास बहुत धन है, वे शांत हो गए।
बहुत से उद्योगपति ऐसे हैं जिनके पास लाखों करोड़ों की संपत्ति है। मैं लाखों करोड़ों की बात नहीं कर रहा, लाख करोड़ की बात कर रहा हूँ, दो लाख करोड़, तीन लाख करोड़, ऐसी संपत्ति है। क्या वे शांत हो गए? उनकी प्यास मिट गई? वे परम संभावित आराम को उपलब्ध हो गए, आनंद को उपलब्ध हो गए? नहीं हो सका ऐसा। धन माध्यम है, धन शांति का आधार नहीं है, धन शांति में सहायक है। मैं बैठा हूं, एसी चलता है, बिजली है, बल्ब जलता है, प्रकाश आता है, थोड़ा आराम है, कैमरा है, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये वीडियो यूट्यूब पर उपलब्ध हो जाएगी। कुछ संसाधन मेरे पास हैं जिसकी सहायता से मैं आप तक अपनी आवाज़ पहुँचा पा रहा हूँ। संसाधन धन से आते हैं आजकल के ज़माने में, कम से कम जो भी मूलभूत संसाधन हैं किसी न किसी प्रकार के धन से तो आते ही हैं। तो संसाधन जीवन को सरल कर सकते हैं, धन जीवन को सरल कर सकता है, थोड़ा बहुत आराम दे सकता है, लेकिन ये जो परम संभावित आराम है ये ना दे सकेगा। काम वासना की थोड़ी तृप्ति करते हो, थोड़ा आराम मिलता है, नींद आ जाती है, आराम से सो जाते हो, लेकिन फिर नींद खुलती है, नींद जब खुल जाती है फिर से वैसे ही परेशान, दोबारा परेशान हो जाते हो। और तुम पता नहीं कितनी बार काम वासना को शांत करते चले आए हो, और कितनी बार जब सुबह उठे हो, सवेरे उठे हो, तो फिर से वही अशांति कायम हो गई, वही परेशानी फिर से सतह पर दिखने लगी और तुम फिर से बौखला उठे, परेशान हो गए, फिर से क्रोधित हो गए। अमृत मुझसे कहते हैं ये प्यास कैसी, ये प्यास ऐसी है, मकाम कुछ ऐसा कि रास्ते यहाँ से बहुत, तुम्हारी चाहत में चले हैं सनम, तुम्हारी चाहत में निस्ते नाबूद हो जाएं। अजीब है ये हरकत माहौले दर्द ए आलम अजीब यहाँ पर, कि जिस वक्त से तुम्हारी चाहत हुई है ए दोस्त, उस वक्त से ये वक्त ठहर सा गया। शाम है ये हसीं, तुम्हारी आहटें इससे भी हसीं ए सनम, छू लो तुम मुझे अगर इस पल ए दोस्त, ऐसे हमें किसी ने कभी छुआ तो नहीं। अजीब प्यास है मेरी, प्यास ये जिस्म या प्यास तेरी रूह तक है। अजीब प्यास है मेरी, प्यास ये जिस्म तक या तेरी रूह तक है ए सनम। प्यास है कुछ ऐसी कि तुम मिल भी गए तो मिटती नहीं। खुदा का है ये इशारा कि खुदा की तरफ मेरे कदम कुछ और आहिस्ता, धीरे धीरे देख रहा हूँ मैं खुद को ए दोस्त, ये प्यास मुझे मेरी ही, ये प्यास मुझे मेरी ही।
इंतज़ार ए वक्त ए सरहद ए दरमियाँ ए नज़ारा कुछ यहाँ, दो तरफ सागर हैं ए दोस्त, दो तरफ की प्यास दो तरफ की ही है। अजीब ये ज़मीं मकद्दर के सिकंदर हम भी हैं यहाँ, बहुत वक्त से इंतज़ार था किसी का, उसके आ जाने के बाद भी इंतज़ार है कि मिटता नहीं। ऐसे मैं कुछ कहूँ कि कैसे कह दूँ कितनी मोहब्बत है तुमसे, लफ्ज़ों से जो बयां हो न सके ए दोस्त, ये प्यास कुछ ऐसी है। देख रहा हूँ निगाहों में टूट कर निगाहों से, पिघल कर कह रही हैं तलातुम ये आंसू कुछ इस तरह, पिघल कर कह रही हैं तलातुम ये आंसू कुछ इस तरह, मेरे चेहरे को छूकर जो गुज़र रहे ये आंसू धीरे धीरे, ए दोस्त सच में ये प्यास तुम्हारी है। मेरी हमा हमी में उतर रहे कुछ लोग यहाँ धीरे धीरे मेरे लिए, हाथ पकड़ कर छोड़ जाते हैं ए दोस्त मुझे मेरे मकाम पे। लोगों की मंजिल लोगों को पता ही नहीं, कितने रास्ते हैं यहाँ और कितने लोग मेरे मुल्क में। दर्द ए आलम का शहर है ये भी, रात को भी मेरा शहर सोता नहीं। अजीब ताजगी है इस नूर में, ऐसा नूर आता तुम्हारी आँखों से। काजल है कुछ लगी तुम्हारी आँखों के आगे, काजल है कुछ लगी तुम्हारी आँखों के आगे कि बारिश होती है और हम तुम्हारी आँखों में भीग जाते हैं। मैं कैसे कह दूं कि क्या मेरे दिल में है, मेरा दिल है ये ज़िंदगी या मेरी ज़िंदगी इस दिल में। मेरा ठिकाना कहाँ है ऐ दोस्त, मेरे घर में भी ढूंढता मैं तो मुझे मेरा ठिकाना मिलता नहीं। कैसे कहूँ कैसी चाहत है ये, मैं पाना क्या चाहता हूँ इस वक्त। सारी ज़िंदगी तलाश करता रहा मैं कुछ, और मैं तलाशता हूँ वही अब भी, और जो तलाशता हूँ मुझे मिलता ही नहीं। मैं सीने से लगा लूँ आपको कि बेचैनी कुछ इस कदर इतनी ज़्यादा है, और सीने से लगा कर रो सके हैं हम दिन रात ऐ सनम। क्या ये प्यास मेरे आंसू हैं, क्या ये प्यास मेरे आंसू हैं। हकीकत से वास्ता है मेरा, हकीकत में तुम आमने सामने। फितरत राबता हुआ है कुछ ऐसा, फितरत राबता हुआ है कुछ ऐसा कि हमको यकीन है तुम आओगे एक दिन।
मेरी बेवफाई कुछ ऐसी रही कि तुम्हारी वफा के आगे ये बेवफाई कुछ और ऐ सनम। मिलकर जुदा और जुदा होकर फिर से मिले हैं हम, मुलाकातों के दरमियाँ एक और मुलाकात, और इस मुलाकात के बाद फिर से वही प्यास, प्यास प्यास और बस प्यास, ज़िंदगी की हकीकत प्यास, ज़िंदगी का भरोसा प्यास, ज़िंदगी के रास्ते प्यास, ज़िंदगी की मंजिल प्यास, ज़िंदगी एक प्यास, ज़िंदगी एक प्यास, ज़िंदगी एक प्यास। जी अमृत।